जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. कल एक बड़ा इंटरेस्टिंग सी कहानी रही जब ग्लोबल साउथ का समिट खत्म हुआ, उसके बाद जयशंकर जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस दी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी उन्होंने स्टेटमेंट दिया जिसके बारे में मैं आपसे थोड़ी बात करना चाहता हूँ। मेरे हिसाब से ये एक अ, कहीं ना कहीं ओपन में मैसेजिंग कई, करी गई जहाँ पर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस के बारे में बात करी गई। उनका स्टेटमेंट बड़ा इंटरेस्टिंग था, तो जरा उसके बारे में बात करते हैं, उसके बाद थोड़ी सिचुएशन के बारे में बात करते हैं और फिर देखते हैं कि हो क्या रहा है। उन्होंने बात करी पॉलिटिकल इंटरनल इंटरफेरेंस की। उन्होंने बोला कि साहब ये जो इशू है पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का, ये करीब करीब 5 से 7 या 10 कंट्रीज ने इसको रेज करा है और बहुत सारी ग्लोबल साउथ की कंट्रीज के अंदर ये कंसर्न है कि वेस्टर्न कंट्रीज इनके देशों के अंदर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस कर रहे हैं। ये इशू ज्यादातर ग्लोबल साउथ में बहुत ज्यादातर उठा है। As a matter of fact मैं आपको ये बता दूँ कि चाइनीज कई जो ऑब्जर्वर्स हैं चाइना में, वो ये बोल रहे हैं कि भाई शी जिनपिंग को काफी झटका लगा है इसके चक्कर में, बिकॉज ऐसा अगर अपराइजिंग चाइना में होता है that becomes a big problem. क्योंकि देखिए ग्लोबल साउथ में काफी कंट्रीज में वल्नरेबिलिटीज हैं, पॉलिटिकल वल्नरेबिलिटीज हैं। वो पॉलिटिकल वल्नरेबिलिटीज का फायदा उठा के ये जो डीप स्टेट और ये जो गहरे राज्य वाले लोग हैं, ये उल्टे सीधे काम करते हैं। तो उन्होंने बड़ा क्लियरली बोला कि जो ग्लोबल साउथ के लिए पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत बड़ा एक इशू है। जस्ट शेयर फैक्टर कि ये पॉलिटिकल इंटरफेरेंस को ग्लोबल साउथ मीटिंग के अंदर टेकअप किया गया, ऑनलाइन सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस को टेकअप किया गया, दैट शुड टेल यू कि यार ये पार्ट ऑफ एजेंडा था। ऑनलाइन सोशल मीडिया के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ, कल सुबह भी मैंने आपके अप-, अपने अपडेट में बताया था कि उसके अंदर एक जो main one of the main discussion points was कि भाई जो सोशल मीडिया का रीच और इम्पैक्ट है, specially in the younger generations, जहां पर यंगर जनरेशंस का माइंड पूरी तरह से चेंज किया जा रहा है और ये दिखता है कहीं ना कहीं पैलेस्टीन के प्रोटेस्ट और ये चीजें जो भी वेस्ट में भी हो रही हैं और कई और जगहों में भी हो रही हैं, तो इसके ऊपर काफी कंसर्न कल जताया गया। और इसके ऊपर ऑब्वियसली क्या बात एग्जैक्टली हुई है वो तो हमको पता नहीं चलेगा, बिकॉज कई चीजें होती हैं जो क्लोज डोर मीटिंग में डिस्कस होती हैं। बट द शेयर फैक्टर कि ये चीज एजेंडा में थी, that tells you a lot कि कहीं ना कहीं भारत ने सब कंट्रीज के साथ बात करके बोला है कि यार ये चीज को जरा अगर हम कंबाइंड आवाज उठाएं, हम लोग साथ में लड़ेंगे तो बहुत ईजी रहेगा। जयशंकर जी ने ओपन में प्रेसर के प्रेसर के टाइम पे इस टाइम पे ये चीज बोला है। भारत के इलेक्शंस के टाइम पे आप सबको पता है, उसके बाद बांग्लादेश में जो कू हुआ है उसके बारे में सबको पता है। यहाँ पर देखिए भारत के अंदर अभी भी इंटरफेरेंस जारी है, कहीं ना कहीं हमारे ऑपोजिशन के साथ मीटिंग्स चलती हैं उनकी, ये चलता है वो चलता है, उसके बारे में थोड़ी सी मैं आपसे बात करूँ। लेकिन सबसे ज्यादा ये चीज जो बाहर निकली है ये बांग्लादेश के इवेंट्स के बाद एक चीज ऐसे अब दिखा है कि ये जो डीप स्टेट, जहां पर बहुत कम लोग इसके बारे में बात करते थे, एंड डेफ टॉक्स का इसमें I, I would call ourselves a pioneer, क्योंकि मेरे साथ जनरल नारायण के साथ काफी लोगों ने डीप स्टेट के बारे में यहाँ पर बात हुई है। अब तो ओपनली डीप स्टेट के बारे में हर कोई बात करता है, यहाँ तक कि main stream media news channels के अंदर भी deep state deep state deep state बोलते रहते हैं।
अब थोड़ी सी सिमिलैरिटीज देखते हैं बांग्लादेश में जो इवेंट्स हुए हैं यूएस की तरफ से, यूएस एम्बेसी की तरफ से, यूएस के लोगों की तरफ से, और जो सिमिलैरिटीज भारत के अंदर हैं उनको भी जरा थोड़ा सा देखते हैं। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के साथ उनके इंटरेक्शंस हैं। यहाँ तक कि बांग्लादेश में आपको बताऊं तो डोनाल्ड लू 4 तारीख जून को आए थे specifically to meet social media influencers in Bangladesh. Countering disinformation की कहीं ना कहीं क्लासेस चलती हैं उनकी बांग्लादेश की एम्बेसी में, और यहाँ पे भी दिल्ली में चली, आपको रिसेंटली याद होगा एक कोई यूट्यूब चैनल है जिनके होस्ट हैं आकाश बैनर्जी, और पिछले साल भी एक आई थिंक कांग्रेस की स्पोक्स पर्सन या कांग्रेस की काफी सपोर्टर टाइप हैं, उनको भी लिया गया था। ये काफी एक लिस्ट है लोगों की जहां पर जिनके सोशल मीडिया अकाउंट्स को बूस्ट किया गया है। इसके बारे में हमको सबको पता है और इसके बारे में भारत की तरफ से एक केस भी फाइल किया गया है हाई कोर्ट के अंदर, जहां पर 10 तारीख अक्टूबर को इसके बारे में नेक्स्ट हियरिंग होगी। इंगेजमेंट हुई है पॉलिटिकल लीडर्स के साथ, वहां पर भी हुई थी बांग्लादेश में, यहाँ पर भी आप देख रहे हैं पिछले 2-4 दिनों में काफी सारी फोटोज आ रही हैं। और कल यहाँ तक कि इतना बड़ा नैरेटिव चला कि साहब रशिया की तरफ से ये रिपोर्ट आई है कि चंद्रबाबू नायडू जी को आप पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस किया जाएगा थ्रू द चर्च कि वो नरेंद्र मोदी साहब की गवर्नमेंट को छोड़ दें। अब देखिए नंबर्स के हिसाब से देखेंगे तो अगर वो छोड़ेंगे भी तो कोई इतना फर्क पड़ेगा नहीं, बिकॉज द नंबर्स के हिसाब से they are pretty well well off. दूसरी तरफ से अगर देखें कि भाई अगर उनकी अपनी पॉलिटिकल कोई एम्बिशंस हैं वो तो वहां पर कभी फुलफिल नहीं होगी अगर वो ये गवर्नमेंट छोड़ेंगे, क्योंकि जो पैसे पूसे अमरावती के आ रहे हैं, ये आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, वो कुछ भी नहीं आएगा और उनका अपना पॉलिटिकल स्टैंडिंग स्टेट में खराब हो जाएगा, क्योंकि उनके डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर जो है पवन कल्याण जी, वो he is very very hardcore supporter of Modi साहब। So there will be in there will be a chance कि इनका अपना पॉलिटिकल फ्यूचर काफी हद तक खराब हो जाए। तो ये चीजें देखिए, ये वो नैरेटिव फैलाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। एंड यहाँ तक कि देखिए हिंदू के अंदर कल एक आर्टिकल आता है कि बड़ा कंसर्न है कि भाई रशिया की तरफ से पॉलिटिकल ऑपोजिशन जो है भारत में उसके ऊपर अटैक। ये देखिए, ये एक बड़ा सिंपल सा वेस्टर्न प्लॉय है, क्योंकि स्पुतनिक इंडिया जो है, Sputnik India is known for spreading all sorts of you know news and उनकी तरफ से काफी ऐसे नैरेटिव्स वैरेटिव्स काफी चलते हैं। अब इनको थोड़ा सा आपको जिस तरह से वेस्टर्न मीडिया को भी देखते हैं उस तरह से इसको भी देखना चाहिए। अगर वेस्टर्न मीडिया और हिंदू जो वेस्टर्न मीडिया को कोट कर करके आर्टिकल लिखता है वहां पर डिसइंफॉर्मेशन चल सकती है और उनको ये लोग ट्रूथ मांगते हैं, तो रशिया की तरफ से भी जो वो कर रहे हैं उनको करने दीजिए ना, कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। अगर वो किसी ऑपोजिशन मेंबर को टारगेट कर भी रहे हैं तो आप अपना क्लैरिफिकेशन डालिए, उसमें प्रॉब्लम क्या है इतनी। बट ये कंसर्न की बात करी है कि साहब ये तो हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, लेकिन जो एक्चुअली कंसर्न है वो वेस्ट की तरफ से आता है, जहां पर हिंदू के आंखों के आगे ना ऐसे ब्लाइंडर लगे हुए हैं तो वो देख नहीं पाते। ठीक है, उसके बाद देखिए बांग्लादेश में भी और भारत में सिविल सोसाइटी के लीडर्स के साथ, ये तो सिविल सोसाइटी के लीडरशिप जो है बड़ी बड़ी प्रोमिनेंट है, आपको सबको पता ही है किस तरह से अमेरिकन डीप स्टेट उनके साथ इंटरेक्शन करता रहता है, कभी मैगासेसे अवार्ड, कभी ये अवार्ड, कभी वो अवार्ड, काफी सारे लोग हैं।
उसके बाद देखिए जो एक कंसर्न जो जेल्ड ऑफिशियल्स के ऊपर काफी जेल्ड ऑपोजिशन जो थी बांग्लादेश के अंदर, उसके ऊपर काफी कंसर्न जताया गया। आपको इसके बारे में मैं आपको याद कराऊं कि अगर जब अरविंद केजरीवाल जी अंदर गए थे तो स्टेट डिपार्टमेंट में इसकी चर्चा हुई थी, इसके बारे में सवाल उठाए गए थे और इसके बारे में उन्होंने जवाब भी दिया था that we are very concerned और जुडिशियल प्रोसेस एकदम प्रॉपर होना चाहिए। सो सिमिलर थिंग्स। अब मैं ये सवाल पूछता हूँ, अब मेरे को तो इसका जवाब नहीं पता क्योंकि ये सवाल तो सिर्फ गवर्नमेंट को ही जवाब दे सकते हैं कि यही रीजन है कि यूथ आइकॉन को भी ये उठा नहीं रहे क्योंकि प्रेशर बहुत ज्यादा हो जाएगा कि क्या है, मुझे पता नहीं है, but this is one of the things that you can see. और देखिए ये जो भी है, अब जो भी सिचुएशन है उसकी तरफ कुछ बढ़ तो रहे हैं, ईडी का ये काम हो रहा है, नेशनल हेरल्ड का केस खुल रहा है और काफी अदर दूसरी चीजें भी खुल रही हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ एक्शन होता हुआ दिखता है। क्या होएगा, किस तरह से हैंडल करेंगे, ये आगे जाके देखेंगे हम, लेकिन अभी मैं आपको सिचुएशन के बारे में बता रहा हूँ। देखिए एंगेजमेंट होती है स्टूडेंट्स के साथ, यहाँ पर भी देखिए जो एक एडेक्स करके जो इनका फॉर्मूला है यहाँ पर, जहाँ पर वो स्टूडेंट्स को बाहर भेजते हैं स्टेम फाउंडेशन की तरफ से, ये वो एंड ऑल दैट. और हमारे जो प्यारे प्यारे अमेरिकन एम्बेसडर हैं, जिनको बहुत लोग एरिक गार्लिक चटनी बोलते हैं, मैं उनको एरिक गारसेटी ही बोलूंगा, आ, उनका भी वीडियो आया था कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को बोलने के लिए जी आइए, तो वो स्टूडेंट्स को लेते हैं, कहीं ना कहीं उसके साथ वो इंगेज करेंगे। नाउ देखिए how to deal with it से पहले हमको एक चीज समझनी चाहिए, एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी किताब है, ठीक है, इसके बारे में काफी लोगों ने जिक्र भी करा है पहले, बट आज की सिचुएशन में ये किताब काफी इंटरेस्टिंग पड़ती है। कल मैं एक्चुअली थोड़ा सा पढ़ रहा था इसको। ये है किताब लिखी हुई सॉल अलिंस्की, जिनका जो ऑथर है उनका ना, किताब का नाम है रूल्स फॉर रेडिकल्स। <clears throat> उसके अंदर नौ दस रूल्स दिए हुए हैं। उस रूल्स को समझना पड़ेगा आपको before you start actually dealing with these guys. सबसे पहला रूल उसके अंदर जो कहता है कि भाई पावर जो होती है वो आपके पास जितनी है वो अलग है, लेकिन जो आपका एनिमी है उसके दिमाग में क्या है कि भैया आपके पास कितनी पावर है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि आपकी जो असलियत पावर है। तो यहाँ पर जो पॉलिटिकल ऑपोजिशन के बारे में यहाँ पर भारत में केसेस कूसेस चलाने की बात है, तो ये चीज हमको बड़ी क्लियरली समझनी चाहिए कि अगर कुछ इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से आप ये एक्शन नहीं ले रहे हैं, so that it doesn't really make much of a difference, क्योंकि पावर ये लोग दिखाते हैं, एक्चुअल में करना थोड़ा डिफिकल्ट है। Bharat, specially in country like Bharat, Bangladesh देखिए छोटा सा कंट्री है, उड़ीसा से छोटा कंट्री है, वहां पर एक होमोजेनियस पॉपुलेशन है, सिमिलैरिटी ऑफ इश्यूज हैं। भारत के अंदर ऐसी चीज नहीं है। जो अब दूसरा रूल कहता है कि भाई जब आपका जो दुश्मन है उसके एक्सपीरियंस के बाहर की तरफ आप जरा अटैक करिए, जो उसको पता है वो मत करिए, बाहर की तरफ अटैक करिए, ठीक है। तीसरा रूल कहता है make the enemy live up to their own books of rules, मतलब हिंदुत्व का जो चीज है वो उन एनिमी के ऊपर फेंकते रहिए। वो उनका एनिमी कौन है, हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है, उनके ऊपर बार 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 सेम रूल बुक फेंकते रहिए।
Ridicule is man's most the best weapon. अब जिस तरह से आप देखें मोदी साहब के ऊपर रिडिक्यूल, पर्सनल रिडिक्यूल, अब तो खैर दूसरी तरफ को भी इन द सेम टेस्ट मिलना शुरू हो गया है एंड कहीं ना कहीं ये जो एक एक पॉइंट है वो उल्टा पड़ने वाला है। But ridicule is the man's most potent weapon. और ये चीज मैं बहुत टाइम से बोल रहा हूँ कि देखिए जो एक काउंटर अटैक होता है आपका नैरेटिव्स का, उसके अंदर एक पर्सनल अटैक भी एक एलिमेंट बनता है। उसके बाद कहते हैं कि जो एक अच्छी टैक्टिक है दैट आपके जो लोग हैं उनको एंजॉयमेंट होनी चाहिए, उनको मजा आना चाहिए, तभी वो आपके साथ एंगेज करेंगे। एक टैक्टिक जो बहुत लंबा समय चलती है वो चलेगी नहीं ज्यादा टाइम। ये ये जो इनके रूल्स मैं आपको बता रहा हूं। उसके बाद अगला रूल कहता है कि भाई प्रेशर को जरा जबरदस्त लगा के रखिए, हमेशा कभी भी प्रेशर उठा के मत रखिएगा। जैसे जैसे मैं ये रूल्स बता रहा हूँ आपके दिमाग में चीजें चलती होंगी, यार ये चीजें तो भारत में भी हो रही हैं, लेकिन मैं आपको इसके बारे में काउंटर बताऊंगा और इनके बारे में ये भी बताऊंगा अभी कि ये किस तरह से फेल भी हुए हैं। देखिए ये जो थ्रेट है ज्यादातर ज्यादा टेरिफाइंग होता है देन द थिंग इटसेल्फ। जो मैं ये बोलता रहता हूं कि भाई इनको सैंक्शन लगाने भारत पे लगाओ, देखते हैं क्या होता है। ठीक है, भारत को रोकना बहुत मुश्किल है इस टाइम पे, तो लगाइए सैंक्शंस, तो ये थ्रेट वेट चलेगा नहीं। द मेजर प्रीमाइस जो एक सेटअप है जहां पर टैक्टिक्स और ये सब चीजें होती हैं, वो उसका एक ही रिक्वायरमेंट होती है कि किस तरह से आप ओपोनेंट के ऊपर प्रेशर डालते रहें। ये लास्ट इनका रूल है। नाउ अगर आप देखें ये जो रूल्स हैं इसके अंदर ये मोर देन वन प्लेसेस ये लोग फेल हो चुके हैं। इनकी पावर नीचे जा रही है, ठीक है, जो ये पावर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, पावर तो नीचे जा रही है। They throw the Hindu card at us. काफी बारी आप देखेंगे काफी सारे सुपर हिंदूज हैं आजकल जो आपके सामने हिंदू हिंदू, आप लोगों को पता नहीं है हिंदू क्या होता है, ठीक है, हम तो भैया पैदाइशी हैं लेकिन हमको पता नहीं है, देश को पता नहीं है जो 80-90% हिंदू है उसको नहीं पता, लेकिन इन लोगों को पता है, इन कुछ लोगों को पता है। रिडिक्यूल अगर आप करने की कोशिश कर रहे थे आज, तो उसका इतनी बुरी तरह से जवाब वापस आ रहा है और जिस तरह के आर्टिकल्स आ रहे हैं ऑपोजिशन के ऊपर, वो तो देख के आपको सबको पता ही क्या हो रहा है। एक ही जॉर्ज सोरोस को लेके आप घुमाई जा रहे हो, घुमाई जा रहे हो, घुमाई जा रहे हो, तो टैक्टिक इज एक्चुअली ड्रैगिंग. इनके अपने जो रूल्स हैं, रूल्स ऑफ रेडिकल्स, ये खुद तोड़ रहे हैं। वी नो प्रेशर चल रहा है, बट हम भी खेल रहे हैं। ये तो है नहीं कि हम प्रेशर के अंदर बैठ गए हैं, ऐसा नहीं है, चीजें हो रही हैं। पहले आप बोल सकते हैं कि थोड़े टाइम तक बैठे हुए थे, लेकिन अब I don't think so that is happening, क्योंकि कहीं ना कहीं स्टेटमेंट्स भी आए हैं और एक्शन भी शुरू हो चुका है। इन्होंने हमको डायरेक्टली थ्रेट दी है क्या? क्योंकि जिस तरह से शेख हसीना से बात हुई है, क्या मोदी साहब से कुछ ऐसी बात हुई है? क्योंकि कहीं ना कहीं सुनने में आया है 2022 में इन्होंने आके मोदी साहब को बोला था कि साहब आप हमको एक बेस दे दीजिए ताकि हम अपने ऑपरेशन यहाँ से कर सकें, जिसके ऑब्वियसली मना किया गया कि हम किसी को बेस पूस नहीं देते, आपको लॉजिस्टिकल एग्रीमेंट साइन करना है तो कर लेते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरे हिसाब से ये लोग कोशिश करते रहेंगे कि साहब हम उनके साथ अग्रीमेंट में रहें, ठीक है, और हम उनके साथ कोऑपरेट कोऑर्डिनेट करते रहें। और यहाँ तक कि मैं ये बोलूंगा कि चाइना के साथ लड़ने का जो एक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको देना चाहते हैं वो हम खुशी-खुशी ले लें।
यहाँ पर देखिए बांग्लादेश भी एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, क्योंकि जिस तरह से चीजें की जा रही हैं वहां पर ऑब्वियसली हिंदुओं में एक गुस्सा है। मैं कल ये सोच रहा था, जिसके बारे में प्रॉब्लली मैं एक सेपरेट शो करूंगा, क्या बांग्लादेश को भारत का यूक्रेन बनाने की कुछ कोशिश की जा रही है? अगर की जा रही है तो अगर हमको ये एक्शन लेना भी है तो किस तरह से एक्शन लेना पड़ेगा और क्या करना पड़ेगा, इसके बारे में थोड़ी सी और बात कर सकते हैं। बट अगर आप देखें ये पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का जो एक सब्जेक्ट मैटर है, अगर ये इतनी ओपनली डील हो रहा है, इतनी ओपनली डिस्कस हो रहा है, that means covertly back end पे काफी और चीजें हो रही होंगी। ठीक है, जो भी चीज देखिए डिप्लोमेसी में जो भी चीज आपको 10% ऊपर दिखती है, 90% एक्चुअली पीछे है। इट्स लाइक अ डक, पानी के ऊपर जब बतखें तैरती हैं तो उनको ऊपर के तो ऐसा दिखता है कि ऐसी तैरी जा रही है, बट नीचे अगर आप देखें तो उनके पैर ऐसे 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 करके चलते रहते हैं। तो ऐसा कुछ चल रहा है पीछे, इसके बारे में किस तरह से आगे जाता है। और बड़ा इंटरेस्टिंग टैक्टिक है अगर आपने ग्लोबल साउथ को भी इसके साथ इन्वॉल्व किया है, क्योंकि एक यूनिफाइड आवाज उठेगी और एक यूनिफाइड स्ट्रक्चर बनेगा। यहां पर देखिए ग्लोबल साउथ में भारत ने और एक इंटरेस्टिंग गेम करी कि जहां तक पाकिस्तान को अगर आप देखेंगे तो टेक्निकली, मैं तो मानता नहीं देश है, बट टेक्निकली वो ग्लोबल साउथ के अंदर आता है, भारत ने इन्वाइट नहीं करा। चाइना काफी टाइम से बोलता है भाई मैं ग्लोबल साउथ, मैं ग्लोबल साउथ, भारत ने इन्वॉल्व इन्वाइट नहीं करा। भारत तो बोलता है आप तो डेवलप कंट्री हो, कोई टेंशन ही नहीं। चाइना कहते हैं नहीं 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 मैं अंडर डेवलप कंट्री हूँ, अभी भी डेवलप हो रहा हूँ। तो ये जो एक ग्लोबल साउथ का समिट हुआ है, इसके अंदर से जो मैसेजिंग बाहर निकली है, this is very very interesting and very very critical, क्योंकि ये आपको एक लेवरेज देती है गहरे राज्य के साथ डील करने के लिए। कहीं ना कहीं उनको भी ये दिखता है कि यार ये लोग इतने सारे लोग बात कर रहे हैं, अगर ये कुछ कर दिया इन लोगों ने, we will not be able to deal with all of them together. Unity के अंदर एक बहुत बड़ा एक इंपैक्ट रहता है। अब देखेंगे क्योंकि ये गेम आगे जाएगी जब मोदी साहब जाएंगे पोलैंड ट्वेंटी फर्स्ट को। अभी देखिए रशिया यूक्रेन के अंदर बहुत एस्केलेशन सी है, तो कहीं ना कहीं लोग बोलते हैं यार this is not the right time, this is not the right time. It will never be a right time in the war to figure out a way to talk peace. ढाई साल हो गए हैं, लड़े जा रहे हैं, मरे जा रहे हैं, लेकिन there is never a wrong this thing. और कहीं ना कहीं भारत को भी अपना गेम खेलना है अपनी तरफ से एक लेवरेज बनाने के लिए। ये जो आप यूक्रेन में करने की कोशिश कर रहे हैं is to create a certain amount of leverage, ताकि आप अपने आप को ऐसी पोजीशन में लाके रख सकें कि आपको हिलाना मुश्किल हो जाए। सो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सी गेम आगे जाएगी एंड इसके ऊपर हम नजर रखेंगे। तब तक के लिए ये वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, most importantly share this with your friends and families. दोपहर में मैं आपके साथ होऊंगा एक वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के साथ। रात को हम बात करेंगे राजा मुनीब साहब के साथ, जहां पर थोड़ी खबरें सी आ रही हैं और उन्होंने काफी रिसर्च करी है इसके ऊपर। पता चला कि भाई पाकिस्तान आर्मी में फैज हमीद को हटाने के बाद बहुत तंगी है, तो जरा देखें उसके बारे में क्या हो रहा है। इस चैनल की तरफ आप लोग कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, क्यूआर कोड, PayPal जो डिस्क्रिप्शन में है, या फिर सुपर स्टिकर, सुपर चैट्स के साथ आप कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।